Hey friends, कैसे हैं आप सब और एक बारी फिर से का सबका स्वागत है मेरे चैनल टेक्निकल भी मन्यू में दोस्तों, आज की बुडिया थोटी डिफ्रेट होने वाली है यह वीडियो जातर यूट्यूबर्स के लिए है जो यंग यूट्यूबर है तो यह रिसेंटली यूट्यूब जोइन किया है और वो यूट्यूबर उनकी एटसेंस लग चुकी है अगर आपको अपने इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपके 100 डॉलर पूरे हो जाते हैं आपके यूट्यूबर्स कर सकते हैं क्या further process आपको करना है अब सब्सक्राइब हम सब जाएंगे अपने एटसेंस में तो यह रहाँ एटसेंस एकाउंट खो लेते हैं विकॉस मैंने भी जब यूट्यूब जो है मैंने भी जोइन किया था तो मैंने वो difficulty पाई थी अपने इन चीजों के साथ कि कैसे करते हैं और मुझे कोई भी मुझे कोई detailed मुझे full video नहीं मिली थी तो मैं सोच रहा हूँ कि यह video मैं बना दूँ आप सब के साथ आपको दिख रहा होगे कि इस मत की जब payment जो है मेरी यहाँ पर बन चुकी है कोई भी उडिवर आपको इनी payment दिखाते नहीं बट मैं आपको आपको आप में शो कर रहा हूँ तो आपको पता है मेरा चैनल है बिल्कुल एक टांस प्रेंसी के ओपर ठीक है मैं कुछ भी चुपाता है नहीं अपने इस स्क्राइबर से तो आपके जब 6 लोड़ आपके तरफ यहां पर पूरे हो जाएं आपको कुछ नहीं करना है simply आपको यहां पर नीच आपको payment का option आपको दिख रहा होगा simply आपको payment पर आपको यहां पर click करना है और उसके बाद यहां पर आपको यहां पर column दिख जाएगा तो यहां पर होगा transaction settings and how to get paid आपके यहां पर manage payment methods पर आपको यहां पर क्लिक करना है बट आप पैसे तभी निकला सकते हैं जब एक बार ही आपके 100 dollar complete हो जाएं जो payment threshold होता है वो 100 dollars का होता है वो 100 dollar 100 dollar पूरे होने के बाद ही जो है आप payment को check out कर सकते हैं अपने AdSense account से तो अब सब manage payment methods पर click करेंगे यहां पर आप click करेंगे add payment method पर यहां पर एक page open हो जाएगा पहला आपको पूछा जाएगा brief free ID तो यह optional है इसको आप छोड़ सकते हैं यह आप आजएगा name on bank account तो आप जिस भी account के साल link करना चाहते हैं कि इस account में बारी payment receive हो तो उस bank account में जो आपका नाम होगा आपको वही same नाम यहां पर mention करना है bank का नाम mention करना है IFSC code आपको mention करना है दोस्तों और यह चीज़ा जिसका नाम है swift bci तो आप जिस भी आपका account हो जाए आपका जैनके bank का हो पंजाब national bank का हो जाए और भी जिस भी company का आपका bank account हो आप वहाँ पर जाएए उनसे आप swift bci पूछिए यह जलूरी होता है swift bci है swift bci होता है कि जो international जो transactions होती है जैसे कि आपको भी foreign से जो है आपको money बेचता है इंडिया में तो उसके swift bci होता है हर bank का अलग होता है यह आपको जो है नेट पे मिलेगा बर नेट पे येकिन मत कीजिए payment का सवाल है तो आप bank में जाए हर bank का अलग होता है ब्रांच का तो यहां पर आपको account number डालना है या फिर से आपको retype अपना account number डालना है तो नीचे यहां पर है inventory bank and FFC code और FBCO code तो यह तो यह आप इतना जूरी नहीं है तो last के दो का आप छोड़ सकते हैं यहां से आपको tick करकर आपको save कर देना है एक बार यहां से आप save कर देंगे यह यहां से आपको जो है एक option ऐसे यहां पर create हुआ दिख जाएगा यह देखिए यह आपको यहां नीच में आपना शो हो रहागा अभिमन्यू चोदरी करकर तो already जो है मैंने आपना अपना सब कुछ create करकर रख दिया है तो एक बार ही आप इस चिसको create कर लेंगे आपको बस स के लिए वो होती है 21st तो हर मंत की 21st को जो है Google जो है अपने वहां से payment को release कर देता है और आपको आपकी email पर mail भी आ जाता है कि आपकी payment जो है release हो चुकी है दोस्तों इसके पर मैं एक वीडियो बना दूँगा कि मुझे जब payment पहुंचेगी इस बारी तो इसके मैं वीडियो चार working days की अंदर अंदर जो है payment आपके bank account में आ जाएगी तो सब्सक्राइब बिल्कूली simple process था मत हाँ मैं एक चीज जिस जिस जिसे जो नहीने यूट्यूबर्स हैं जो गलती कर जाते हैं जो मैंने भी गलती की थी वो यह है कि आप जब भी जो हैं आप जो bank account associate करें वो adsense account चल रहा है वो मैंने अपने नाम पर ही बनाया है ऐसा ना करें कि adsense account किसी और के नाम का हो और जो bank account को आप किसी और के नाम पर कर दें विकास गूगल की जो है security policies कर जदा change हुई है बहुत ज़्यादा जो है वो strict हो चुकी है इन payment के मामले में because there scams भी होती है कुछ लोग क्या करते हैं अपने YouTube का account बेच देते हैं अपने YouTube का account बहुत लोगों को तो इस चीश को overcome करने के लिए YouTube नही नहीं process के साथ आता है तो इस चीश का ध्यान रखें कि आपको जिरफ एक ही time मिलता है इस payment को add करने का ज़्यादा ट्राइस ना लें एक ही बार करें अच्छे से करें और उसी का जिसके नाम का add sense हो उसी के नाम का back account हो तो काफी अच्छा रहेगा दोस्तों आज की वीडियों बस इतना ही I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो में नेक्स वीडियो के लिए peace out